एक बहुत ही पूछने वाला क्वेश्चन, CTR कितना परसेंटेज होना चाहिए? CTR को लेके हम जैसे यूट्यूबर बहुत परेशानी में रहते हैं। कितना परसेंटेज इसके लिए सही है, किस तरह से ये देखा जाता है। अगर आप देखें adsense में जाकर कई तरह का CTR आपको देखने को मिलेगा, page CTR, ad CTR, normal CTR, बहुत सारा 3 या 4 तरह का CTR आपको देखने मिलेगा। लेकिन किसका परसेंटेज सही है, किसको हमें मेंटेन करना चाहिए, बहुत ही कन्फ्यूजन वाली बात है। और अगर आपका चैनल मोनेटाइज है या कोई वेबसाइट आपका, कोई ऐप आपका मोनेटाइज है, उससे आप पैसा कमा रहे हैं, तो आपको ये CTR मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। डर तो सबको लगता है CTR ज़्यादा हो जाने से अगर हमारा adsense डिसेबल हो जाए या सस्पेंड हो जाए। तो पहले बता देते हैं सस्पेंड और डिसेबल का मतलब। सस्पेंड यानी कुछ दिन के लिए, एक हफ्ता, एक महीने के लिए आपका adsense सस्पेंड हो जाता है, उसमें कोई आप अर्निंग नहीं कर सकते। डिसेबल यानी पूरे एकदम, कुछ दिनों से मेरा CTR 19, 20, 46 तक चला गया था, मैं डर गया था। उसके बाद जाके मैंने पहले इनवैलिड एक्टिविटी का जो फॉर्म है वो भी भरा था, फिर जाके बहुत यूट्यूब पर वीडियो देखा, लेकिन कोई बता रहा है 12%, कोई बता रहा है 15%, कोई बता रहा है 20%, सबका वीडियो देखा, लेकिन कहीं पर भी मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। तो लास्ट में जाके मैंने क्रिएटर हेल्प से मदद मांगी, उन्होंने बताया ये जो CTR का रेट है ये प्रॉपर कोई नहीं बता सकता, प्रॉपर CTR rate कौन सा है, 12, 14, 15, 20, ये पूरा मेट्रिक जो है काउंट होता है आपका एड रेवेन्यू, जो आपके चैनल पे आपके कंटेंट के ऊपर जो एड किस तरह का चल रहा है उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। आपका CPC जो है बहुत हाई होता है तो आपका CTR भी बढ़ जाता है। मेरे जब हाई हो गया था मेरा CPC I think बहुत ही ज़्यादा था, नॉर्मली 0 या 1 2 ऐसा रहता है, लेकिन उस टाइम मेरा CPC जो है बहुत ही हाई हो गया था, लगभग 13-14 हो गया था। CPC बढ़ने से अर्निंग तो ज़्यादा होता है, लेकिन CTR बढ़ने का भी खतरा रहता है। इसके ऊपर बहुत सारा मैट्रिक जो है काम करता है। यूट्यूब का एक जो आप कह सकते हैं AI पूरा एक सिस्टम है, ऑटोमेटिकली कोई भी ह्यूमन उसको कंट्रोल नहीं करता है, पूरा जो है सॉफ्टवेयर बेसिस ऑटोमेटिकली ये कंट्रोल होता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस वीडियो में किस तरह से आप अपना adsense का CTR मेंटेन कर सकते हैं। काफ़ी सारा वीडियो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा, लेकिन कहीं पर भी आपको प्रॉपर परसेंटेज देखने को नहीं मिलेगा। ये एक गूगल का बहुत ही गुप्त आप बोल सकते हैं रहस्य है। तो वीडियो को पूरा देखिए, आपका हर क्वेश्चन का जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा। तो देर किस बात की दोस्तों, शुरू करा जाए। तो मैं आ गया हूँ मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर, ये रहा मेरा गूगल adsense. अगर आपका यूट्यूब चैनल है या कोई दूसरा साइट, तो आप उसका बाय डिफ़ॉल्ट रिपोर्ट या परफॉर्मेंस रिपोर्ट आप यहाँ पर पिन करके रख सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मेरा खाली यूट्यूब के ऊपर ही adsense है, तो जो ये परफॉर्मेंस रिपोर्ट है मैं यहाँ पे इसको पिन कर देता हूँ।
पिन होने के बाद मैं इसको बैक किया और अब देखिए यहाँ पे खाली ये रिपोर्ट शो करेगा। तो ये रहा पेज CTR। ये काफ़ी दफ़ा मैंने देखा है बहुत हाई हो जाता है, बहुत कम हो जाता है। यह है पेज CTR, इससे कोई खतरा नहीं होता है। चलिए मैं आगे जाके दिखाता हूँ। अब चलते हैं हम रिपोर्ट पर। तो नॉर्मली सब जो यूट्यूबर करते हैं वो भी मैं पहले करता था। ये जो क्लिक टैब आप देख रहे हैं इसके ऊपर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको CTR देखने को मिलेगा। तो मैक्सिमम लोग जो है यही CTR फॉलो करते हैं, मैं भी ये फॉलो करता हूँ। आगे जाके मैं आपको बताऊंगा और क्या-क्या चीज़ आपको देखना चाहिए। गूगल किस तरह से कैलकुलेट करता है वो तो हमें पता नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ तो मैं कैसे CTR अपना चेक करता हूँ वो आपसे बताता हूँ। सबसे ईजी तरीका क्या है आपको मैं बोल देता हूँ, वो सबसे अच्छा है। इम्प्रेशन क्लिक जो है आप थोड़ा कैलकुलेट कीजिए। अगर आपके पेज के ऊपर या वीडियो पर 1000 इम्प्रेशन आया, सबसे अच्छा सेफ माना जाता है 1000 इम्प्रेशन में 150 क्लिक। चलिए आपको दिखाते हैं अब क्लिक। ये क्लिक जो है हम ज़्यादातर गलती कर देते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें 1000 इम्प्रेशन पर लगभग 50 क्लिक, उस हिसाब से यहाँ पे CTR कैलकुलेट हुआ 5.09। और आगे जाके मैं आपको दिखाऊंगा हेल्प कम्युनिटी में मुझे क्या देखने को मिला है, वहाँ पर मैंने जितना सर्च किया वहाँ से मुझे क्या देखने को मिला है। तो मैं जैसे आपको बता रहा था मेरा CTR जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप 12 जून को आप देख सकते हैं इम्प्रेशन क्लिक CTR। अगर आप देखें इम्प्रेशन क्लिक CTR, ये बहुत एक जटिल काम है। हम जैसे छोटा दिमाग में ये सब बात नहीं आएगा। ये यूट्यूब का एल्गोरिथम है या उसका AI सिस्टम है या सॉफ्टवेयर, कोई भी आप कहें, उसके अंदर ही ये कैलकुलेट होता है। तो सबसे इजी तरीका है, मैं आपको वो चीज़ दिखा देता हूँ आप किस तरह से CTR चेक कर सकते हैं, ज़्यादा हो या कम, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। हम ज़्यादातर सोचते हैं CTR बढ़ रहा है क्योंकि हमारे चैनल पे इनवैलिड क्लिक हो रहा है, लेकिन वो बात नहीं है। इम्प्रेशन और क्लिक ये जो है इसके हिसाब से CTR बढ़ता है। इनवैलिड क्लिक के कारण CTR बढ़ता है लेकिन ज़्यादातर नहीं बढ़ता है। अगर आपका चैनल नया है, कम वीडियो है, वीडियो के ऊपर ऐड कम है, तो आपका CTR बढ़ने का चांस ज़्यादा है। तो मेरा सुझाव यह है कि आपका चैनल का वीडियो अगर कम है या वीडियो के ऊपर ऐड कम आता है या इम्प्रेशन कम होता है, तो आप अपना ऐड का जो क्वांटिटी है उसको ऑप्टिमाइज़ करें, ऐड को कम कर दें। मैं आगे जाके आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप ऐड कम कर सकते हैं अपने वीडियो में। तो यहाँ पर आप देखें लगभग 50% है, यानी 15 से आधा 7, तो इस हिसाब से 46.67। तो ये सबसे ज़्यादा कारण है CTR बढ़ने का। इम्प्रेशन के हिसाब से अगर आपका क्लिक ज़्यादा होता है तभी CTR बढ़ता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें CTR यहाँ पे 5 दिखा रहा है, यहाँ पर इम्प्रेशन आया 4260 एंड क्लिक हुआ 217, यहाँ पे बहुत ही कम है, इस वजह से CTR कम हो गया है।
अगर आप देखें आपका CTR बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप क्या करें, आप पहले चेक करें आपका इंप्रेशन कितना आ रहा है आपके वीडियो के ऊपर और क्लिक कितना हो रहा है। तो इस हिसाब से आप जाके YouTube के ऊपर अपना ऐड ऑप्टिमाइज़ करें। तो चलिए दोस्तों, अब दिखाते हैं YouTube पे अपने वीडियो के ऊपर किस तरह से आप ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं जब आपका CTR बढ़ रहा है, अदरवाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं। तो दोस्तों ये रहा मेरा YouTube स्टूडियो। चलिए आपको दिखाने के लिए मैं एक वीडियो के ऊपर जाके आपको दिखा देता हूँ आप किस तरह से ऐड जो है वो ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। ये रहा मेरा मोनेटाइजेशन सेक्शन वीडियो का। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं भी ऐड लगाता हूँ। ऐड लगाए तो पैसा, नहीं तो क्या बताऊँ। यहाँ पर आप जब पहले ऐड लगाने जाए, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा मिड रोल ऐड। 10 मिनट से ज़्यादा अगर आपका वीडियो हो तो ही ये दिखेगा, नहीं तो ये नहीं दिखेगा या डिसेबल रहेगा। यहाँ पर मैं गया मैनेज मिड रोल ऐड, तो आप देखिए मेरा वीडियो है 11 मिनट 36 सेकेंड का। मैंने यहाँ पर ऐड लगाया है कितना, 1 2 3 4 और सामने 5। अगर कोई व्यूअर्स आपका ये वीडियो देखता है तो आपका काउंट किया जाएगा पेज व्यू, यानी ये वीडियो एक ही बार देखा यानी एक पेज व्यू, पेज व्यू 1 हो गया। और उसके अंदर मैंने कितना ऐड लगाया, तो पहले तो एक ऐड चलेगा, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, ये पांचवा। तो मैंने यहाँ पर ये ऐड लगाया। ये रहा मिड रोल ऐड। आप इसको सबको डिलीट करके प्लेस ऑटोमेटिकली कर दे अगर आपका CTR ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि मेरा CTR ठीक है, मैं उसको नहीं करूँगा। तो इसको आप ध्यान से देखिए, इसको आप प्लेस ऑटोमेटिकली कर दीजिए तो YouTube अपने आप से आपके वीडियो के ऊपर ऐड लगाएगा। आपका चैनल का जो CTR सेक्शन है, ऐड सेक्शन है, वो अच्छी तरह से ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा है, display ad, overlay ad, sponsor card, skippable video ad, non skippable. ये जो नॉन स्किपेबल है इससे सबसे ज़्यादा खतरा रहता है। ये जो डिस्प्ले ऐड है ये तो कंप्यूटर पर ही चलेगा, ये ओवरले ऐड यानी जो स्क्रीन के ऊपर आता है ये भी कंप्यूटर पे चलेगा। स्पॉन्सर कार्ड ये आपके साइट के ऊपर या वीडियो के नीचे मोबाइल से देख रहे हैं तो उधर दिखेगा। स्किपेबल वीडियो ऐड इसको आप नॉर्मली रख लीजिए क्योंकि ज़्यादातर लोग स्किपेबल ऐड स्किप ही कर देते हैं, यानी 1% या 2% लोग ही स्किपेबल ऐड देखते हैं। ये नॉन स्किपेबल सबसे ज़्यादा कारण है मोबाइल से CTR बढ़ने का। और दूसरा कारण है मिड रोल ऐड। जितना हो सके मिड रोल ऐड अगर CTR बढ़ रहा है तो उसको कम कर दीजिए या प्लेस ऑटोमेटिकली कर दीजिए। और ये जो आफ्टर वीडियो है ये तो कोई देखता ही नहीं है, वीडियो ख़त्म होने से पहले ही चले जाते हैं स्किप करके। आप भी करोगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे, लाइक करोगे, अगर हो सके तो दोस्तों थोड़ा सा प्यार हमारे लिए भी बरसाइए, बंदे के लिए एक सब्सक्राइब और लाइक तो बनता है। तो यहाँ पर आप देखें जो डिस्प्ले ऐड है इसको आप ऑन ऑफ नहीं कर सकते हैं। ये जो है बहुत ही खतरे का कारण बन जाता है इनवैलिड क्लिक का। तो उससे क्या होता है, जो बंदा कंप्यूटर से देखता है वो अगर आपके वीडियो के ऊपर ज़्यादा बार ये डिस्प्ले ऐड को क्लिक करेगा तो आपका CTR बढ़ने का चांस बहुत ही ज़्यादा होता है। हालांकि उसमें सीपीसी हाई होता है, बहुत ही हाई होता है, क्योंकि वो ऐड ज़्यादातर लोग नहीं देखते, पॉइंट वन परसेंट या टू परसेंट लोग ही देखते हैं। तो उससे आपका सबसे ज़्यादा इनवैलिड क्लिक का खतरा रहता है। और एक बात, अगर आपका चैनल पे बहुत अच्छी तरह से व्यू है, यानी बहुत ही अच्छी तरह से व्यू है, इंप्रेशन ज़्यादा है, तो कोई बंदा आपके चैनल के ऊपर इनवैलिड क्लिक नहीं कर सकेगा। वो कितना करेगा? अगर आपके चैनल के ऊपर बीस हज़ार तीस हज़ार व्यू पर डे आता है, वो बंदा कितना क्लिक करेगा? अगर आपके वीडियो के ऊपर चार ऐड एक एक वीडियो पर आता है तो वो बंदा कितना घंटा बैठ के आपके वीडियो के ऊपर क्लिक करता रहेगा। तो आशा करता हूं दोस्तों मैंने जितना बताया आप लोगों को समझ में आया। अगर नहीं समझ में आया तो आप दिल खोल के कमेंट कर सकते हैं या पूछ सकते हैं, आपके लिए ये बंदा हाजिर हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा adsense help कम्युनिटी पेज। ये पेज मुझे मिला मैं जब यूट्यूब हेल्प से चैट कर रहा था, उस दौरान मुझे ये पेज का लिंक दिया गया था। यहाँ पर आप adsense का हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं। तो दोस्तों मैं इस पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके आपका adsense का जो हर तरह का प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन यहाँ पर ढूंढ सकते हैं। सबसे ज़रूरी बात मैं बोल देना चाहता हूँ, CTR बढ़ने से adsense डिसेबल नहीं होता है। ज़्यादातर नए यूट्यूबर के साथ ये होता है क्योंकि उनके पेज के ऊपर कम व्यू आता है और ऐड जो चलता है वो ज़्यादा चलता है, इस वजह से क्लिक ज़्यादा होता है। अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो प्लीज़ आप अपने वीडियो का ऐड ऑप्टिमाइज़ करें, उसका क्वांटिटी कम करें, तो आपका adsense सुरक्षित रहेगा। अगर आप मुझसे पूछे कितना परसेंटेज adsense के क्लिक जो है clickthrough rate सही है, तो मैं बोलूँगा टू से टेन परसेंट तक सही है, बाकी सोच आपका। तो मैंने तो पूरा दिखा दिया है किस तरह से आप अपना adsense मेंटेन कर सकते हैं, अपना यूट्यूब का जो वीडियो के ऊपर ऐड वो ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक नहीं किया है, अगर हो सके तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। कुछ जानकारी चाहिए तो ज़रूर कमेंट कीजिए, बंदा हाजिर हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।